जो सुख तुम्हारे भाग्य में लिखा है, जो सुख तुम्हारे भाग्य में लिखा है, देर सवेर तुम्हें मिल ही जाएगा। जो सुख तुम्हारे भाग्य में लिखा है वो देर सवेर तुम्हें मिल ही जाएगा, इस बात की मुझे चिंता नहीं। प्रार्थना तो ये है मेरी कि तुम्हें वो सुख मिल जाए जो उसने तुम्हारे भाग्य में अब तक लिखा नहीं। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका नवंबर महीने के राशिफल में। जानेंगे इस महीने क्या-क्या होने वाला है आपके साथ, ताकि पहले से आप उस महीने को प्लान कर सकें, कौन सी सावधानियां लेनी है, कौन-कौन से त्योहार इस महीने में आ रहे हैं, सबसे पहले वो जानेंगे, फिर ग्रह गोचर जानेंगे और फिर आपका राशिफल जानेंगे। इस महीने पैसे की क्या व्यवस्था रहेगी, प्रेम कितना रहेगा, कितनों से लड़ाई झगड़ा करोगे, सारी बातें बताऊंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अपनी जन्म की राशि से या फिर अपनी नाम राशि से आप इस राशिफल को देख सकते हैं। बहुत ही कॉमन, क्योंकि हम राशिफल बता रहे हैं तो कुछ मैसेजेस होंगे आपके लिए, कुछ किसी और के लिए हो सकते हैं, तो जो आपसे मैच कर रहा है उसको रखिए, बाकी चीज़ों को जाने दीजिए। बाकी पर्सनल रीडिंग करानी है, पर्सनल कोई क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको चाहिए तो आप हमसे आकर के जनता दरबार में ज़रूर मिलें। दिल्ली जो सिद्ध दरबार हम लगाते हैं, बताएंगे ही नहीं, आपको उसका उपाय भी बिल्कुल निःशुल्क देंगे। महीने की शुरुआत में पहली तारीख को ही करवा चौथ का पर्व पड़ेगा। उसके बाद 5 नवंबर को अहोई अष्टमी है, 9 नवंबर को रामा एकादशी, 10 नवंबर को धनतेरस मनाई जाएगी, 12 नवंबर को नरक चतुर्दशी और हम सबका प्रिय पर्व दीपावली, महालक्ष्मी का पूजन उस दिन किया जाएगा। 14 नवंबर को गोवर्धन पूजा और भाई दूज है। 19 नवंबर को छठ मनाई जाएगी। 20 नवंबर को गोपाष्टमी है। 23 नवंबर को देव उत्थान एकादशी पड़ेगी और 24 नवंबर को तुलसी विवाह संपन्न किया जाएगा। चलिए अब जानते हैं कौन-कौन से ग्रह कौन-कौन सी राशि में विचरण करेंगे नवंबर के महीने में। सूर्य की बात करें तो सूर्य जो है वो तुला राशि से निकल के, के वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे 17 नवंबर को। चंद्रमा जो है वो महीने के स्टार्ट में 1 नवंबर को मिथुन राशि में रहेंगे और महीने के एंड में भी मिथुन राशि में पहुंच जाएंगे। मंगल की बात करें तो 16 नवंबर को तुला से वृश्चिक राशि में मंगल परिवर्तन कर रहे हैं। बुध ग्रह 6 नवंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और 27 नवंबर को बुध धनु राशि में प्रवेश करेंगे। बृहस्पति जो है वो मेष राशि में अभी वक्री बने रहेंगे इस महीने। शुक्र 3 नवंबर को कन्या राशि में प्रवेश करेंगे।
तीन मेजर ट्रांजिट इस महीने में होने वाले हैं नवंबर महीने में, शनि, राहु, केतु का। शनि जो है वो बहुत समय से वक्री चल रहे थे, तो अब 4 नवंबर को मार्गी हो जाएंगे, यानी कि फिर से उनकी दृष्टि जो वक्री चल रही थी वो ठीक हो जाएगी। राहु जो है वो 30 अक्टूबर को इन्होंने मेष राशि से मीन राशि में प्रवेश किया है, तो नवंबर महीने में उनका असर अब आना शुरू होगा। ऐसे ही केतु जो है वो 30 अक्टूबर को इन्होंने तुला से कन्या में प्रवेश किया है, तो केतु का भी विशेष फल आपको नवंबर में दिखने को मिलेगा। मीन राशि वालों, नवंबर के महीने में आप दूसरों के बहुत काम आने वाले हैं, बहुत सारे लोगों की हेल्प करेंगे, बहुत सारे लोगों के काम आएंगे। हो सकता है आपके परिवार वाले जितने भी लोग हैं सारा काम आप ही से कराएं इस महीने, तो ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है कि बहुत लोगों के आप काम आएंगे। पर चिंता मत करो, दुआएं तो हमेशा काम आती हैं। कुछ लोग अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस जो उनके साथ अच्छे नहीं हुए हैं, उनकी पर्सनल लाइफ में जो भी उनको मन में कुछ चीज़ों से हर्ट हुए हैं, परेशान हुए हैं, उससे वो आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। आप अपने पास्ट से आगे बढ़ेंगे, कुछ चीज़ों को ओवरकम करेंगे, कुछ बुरी आदतों को जिसको आपको पहले जिस व्यक्ति को देख के गुस्सा आता था या किसी को देख करके चिढ़ लगती थी, वो सारी चीज़ें समाप्त होने वाली हैं। आपको आप पुरानी सारी बातें ऐसे समझ लो भूल जाओगे, बिल्कुल फ्रेश हो जाओगे, ऐसा दिखाई दे रहा है। सेलिब्रेशन आपके घर में ज़रूर होगा और आप उस सेलिब्रेशन का मेन सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होंगे। आपकी वजह से सेलिब्रेशन हो सकता है, या अगर दिवाली का सेलिब्रेशन भी है तो उसमें आपका सेलिब्रेशन मेन होगा, ये आप सारे लोगों के प्रिय होंगे उस समय में, ऐसा दिखाई दे रहा है। धन की दृष्टि से बात करें तो थोड़ा सा शुरू में आपको धन को वेटिंग आपको महसूस होगा कि पैसा आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा, लेकिन जैसे ही माता लक्ष्मी का पूजन आप करोगे उसके बाद आपके ऊपर जो वर्षा होने वाली है आप उसे संभाल नहीं पाओगे। बहुत सारी शॉपिंग करते हैं उस समय दिखाई दे रहे हैं मीन राशि वाले, काफ़ी सारी आप शॉपिंग करेंगे। कुछ लोग प्लांटिंग कर सकते हैं इस समय में, आप कुछ पेड़ पौधे लगा सकते हैं या पेड़ पौधों का ज़्यादा ख्याल रख सकते हैं, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। कुछ लोग अपने घर के बाहर जो पक्षी का घर होता है वो लगा सकते हैं, ऐसा भी दिखाई दे रहा है।
मैंने दो बार हाजिरी लगाई है, लेकिन मुझे इतना बेनिफिट हुआ है कि मेरे फादर जी हैं जो मुझे परेशान करते थे, मुझे ताना देते थे कि कब जॉब लगेगी, एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो रहे हैं, ये है वो है, पैसा वेस्ट कर रही है, हमने इतना हॉस्टल भी दिलवाए हैं, कोचिंग दिलवाई है। तो काफ़ी मुझे, मैंने गुरु माँ को अपनी प्रॉब्लम शेयर की कि गुरु माँ मैं बहुत काफ़ी परेशान हूँ अपनी फैमिली को लेके, अपने फादर को लेके, कि बार बार मुझे ताना दिया जा रहा है कि जॉब के लिए। गुरु माँ ने मुझे उपाय बताए हैं सूर्यदेव की पूजा के लिए, और कुछ उपाय मंत्र था वो मैंने गुरु माँ के जो मैंने बताया था वो मैंने सिद्ध किया था।
और मैं सुबह शाम करती हूँ मंदिर में बैठ के, तो मुझे इतना बेनिफिट हुआ है कि मेरे फादर जी हैं बिल्कुल चेंज हो गई हैं, मतलब दो बार हाजिरी लगाने के बाद ही बिल्कुल चेंज हो गए हैं और काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है। मतलब मेरी हर चीज़ में अभी मुझे सपोर्ट करते हैं कि बेटा कोचिंग ले ले। अभी मेरा एग्ज़ाम है दिल्ली पुलिस का, मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि मेरे फादर मुझे बाद में भी बोलेंगे कि कोचिंग ले, हॉस्टल, हॉस्टल में रह, तैयारी कर। लेकिन मेरे फादर ने अभी बोला है मुझे, काफ़ी एक हफ्ते से पहले ही बोला कि बेटा तू दोबारा कोचिंग ले और अपनी तैयारी स्टार्ट कर। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है। और अभी मुझे थोड़ा प्रॉब्लम था वैसा ही, तो गुरु माँ ने मुझे धागे के लिए बोला, मुझे पूरा ट्रस्ट है कि उसमें भी होगा।
और खासकर आपके पड़ोसी जो है ना, पड़ोसी वो आपके बारे में बातचीत करेंगे, अच्छी बातें करेंगे और आपके पड़ोसी आपके घर में थोड़ी ताका झांकी करेंगे। शायद आप अपने घर को इतना अच्छा सजाने वाले हैं कि सब लोगों की दृष्टि आपके घर पे होगी। इस समय में नेगेटिव से ज़्यादा पॉजिटिव विचार आपको आएंगे। नेगेटिव को आप काफ़ी कम कर पाओगे। जो बहुत समय से आप सोच रहे हो कि ये मैं कर नहीं सकता, मेरे अंदर इतनी क्षमता नहीं है, मुझे डर लगता है, मैं कैसे करूं, मेरे को कोई सपोर्ट नहीं करता है, वो सारी जो चीज़ें जो आपको बांध रही थी वही अब आपको लगेंगी ये तो मेरा प्लस पॉइंट है। तो इससे आपको आगे बढ़ने में हेल्प मिलेगी। कुछ लोगों को कोई दुख भरी खबर आ सकती है दूर से, किसी दूर रिलेटिव से, हो सकता है किसी का निधन सुनने को मिले। आपसे कोई पास में नहीं है, काफी दूर में है, लेकिन उनकी खबर आपको प्राप्त हो सकती है, खासकर किसी लेडीज की। ग्रोथ का समय दिखाई दे रहा है, ग्रोथ का एक अच्छा समय है। आप जो लोग भी सजने संवरने का काम करते हैं, जहां बुटीक होता है, कपड़े बनते हैं, रेडीमेड गारमेंट्स हैं, ऑनलाइन ऐसा कोई काम करते हैं, उनको खासकर ग्रोथ मिलेगी। जो फूड इंडस्ट्री में है उनको भी खासकर ग्रोथ मिलेगी। आपको काफ़ी सारे कस्टमर्स जो हैं वो कस्टमर्स भी आपके पास आएंगे। पिछले जो लोग पहले आपसे सामान लेके गए हैं वो बार-बार आपकी दुकान पे आएंगे, वो बार-बार आपके पास आएंगे, वो आपको दोबारा पैसा देंगे। ट्रस्ट जनरेट होगा उनका आपके ऑडियंस जो है या आपके कस्टमर्स जो है उनके बीच में। बहुत सारे गिफ्ट्स मिलते दिखाई दे रहे हैं मीन राशि वालों को, काफ़ी सारे गिफ्ट्स इस बार मिलेंगे। कोई नई शुरुआत होती दिखाई दे रही है, किसी चीज़ की नई शुरुआत होगी और जो पुराना कोई चीज़ आपका जो ड्रॉप हो रहा था, जो सक्सेस जिसमें नहीं मिल रही थी, वो छूटेगा और उसकी जगह आप कुछ नया स्टार्ट करेंगे, कोई नया काम कर सकते हैं या रिलेशनशिप में भी कोई नया आपको ऑफर आ सकता है या अपनी ही अभी की सिचुएशन को एक नई दृष्टि से देखने का आपको अवसर मिलेगा। मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा, बहुत ही खुशनुमा समय है। फैमिली लाइफ के लिए भी बहुत अच्छा समय है। बहुत सारे लोगों से आपको एडमायरेशन मिलेगी, बता ही दिया है। बस थोड़ा सा नज़र से बच के रहना, कहीं ऐसा ना हो इतने लोग आपको देखें, आपकी खुशियों को देखें तो उसको नज़र लग जाए। बाकी समय बहुत अच्छा है। november mahina आप सबके लिए बहुत शुभ हो। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर हो। माता लक्ष्मी आपके घर आए, कुबेर जी आपके घर आए, माता सरस्वती का आशीर्वाद बना रहे, गणपति बप्पा का आशीर्वाद बना रहे, यही मेरा आशीर्वाद है। आप सभी को खूब खूब त्योहारों की शुभकामनाएं देती हूँ, आशीर्वाद देती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।